नमस्कार दोस्तों मैं हूँ योगता स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल बोल्ट स्काई में ब्रेस्ट कैंसर आज महिलाओं में होने वाला दूसरा सबसे आम कैंसर बन गया है भारत में तो सबसे जादा महिलाए इस कैंसर की चपेट में आ जाती हैं आकडों के मुताबिक भारत में हर आठ में से एक महिला ब्रेस्ट कैंसर की चिकार हो जाती है इसलिए इस कैंसर के परिक्षण के लिए सही समय पर जाच करवा लेनी चाहिए आम तोर पर कहा जाता है कि अगर ब्रेस्ट में दर्द हो या फिर गाठ मैसूस हो तो वेट ब्रेस्ट कैंसर की निशानी हो सकता है लेकिन इस से जुड़े ऐसे भी लक्षण है जिनके बारे में महिलाएं शायद नहीं जानती होंगी अगर हम लक्षण की बात करें तो स्किन के टेक्स्चर और रंग में बदलाव, निपल की स्किन उतरने लगे या पपड़ी जम जाए, ब्रेस्ट सिकुड जाए या उसमें गढठा बन जाए, एक या दोनों ब्रेस्ट की शेप या साइज बदल जाए, ब्रेस्ट मिल्क के अलावा किसी और तरह का डिस्चार्ज होने लगे, ब्रेस्ट में सूजन आ जाए या फिर लगातार खुजली होने लगे तो फिर ये ब्रेस्ट कैंसर की निशानी हो सकती है, अगर हम ब्रेस्ट कैंसर से बचाव की बात करें तो ब्रेस्ट कैंसर से बचने के लिए हेल्दी खान पान अपनाए नियमे तौर पर एक्सराइज करे और ब्रेस्ट की हर तीन महीने जाज कराए इसके अलावा डाइट में ऐसी चीजों का सेवन करे जो एंटी ऑक्सिडेंट और एंटी कार्सिनोजेनिक प्रॉपर्टी से भरपूर होते हैं जैसे की काली मिर्च, टमाटर, लहसून, अद्रक, ग्रीन टी आदी तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही उमीद करती हूँ आपको हमारी ये वीडियो पसंद जरूर आई होगी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें